Hello everyone, welcome to our channel intensive study. Decimal के Topic में आज हम कंटिन्यू कर रहे हैं Subtract यानी घटाओ, SUBTRACTION करेंगे हम। आप इसका Part-1 ज़रूर देखें ताकि आपका कॉन्सेप्ट और भी अच्छे से क्लियर हो जाए। तो देखिए हमें क्या Subtract करना है, 2.051 किलोमीटर को 5.206 किलोमीटर में से माइनस करना है। फ्रॉम के बाद की डिजिट रखते हैं ऊपर और फ्रॉम के पहले की डिजिट रखते हैं नीचे। फिर भी अगर आप कभी कंफ्यूज हो जाएं तो आपको ये समझ लेना है कि देखिए यहाँ पर 5 है, यहाँ पर 2 है। पॉइंट के पहले देखेंगे, यहाँ 5 है, यहाँ 2 है, क्या बड़ा है? 5। तो ऑब्वियसली 5 वाले Digits जो हैं वो ऊपर रहेंगे। तो चलिए इसे अरेंज कर लेते हैं। 5.206 किलोमीटर, किलोमीटर लिखना बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें से हमें माइनस क्या करना है, 2.051 किलोमीटर। माइनस का साइन लगाना भी इम्पॉर्टेंट है। किलोमीटर के नीचे लिखेंगे किलोमीटर। 6 माइनस 1 5, ये इससे बोरो करके हो जाएगा 10 और ये इसको लेंड करके यानी एक उधार देके बन जाएगा 1। 10 minus 5 5, 1 minus 0 1, point five minus 2 3। So it is 3.155 kilometre. आपका SUBTRACTION कभी गलत नहीं हो सकता। सबसे पहले आप बड़ी डिजिट को ऊपर रखिए, पॉइंट के नीचे पॉइंट रखिए, Digits के नीचे Digits रखिए और अगर कोई यूनिट दे रखी है यानी मीटर, किलोमीटर, रुपीज़ ऐसा भी कुछ लिखा हुआ है तो उसे भी लिखें। आपका कभी भी SUBTRACTION गलत नहीं हो सकता। अब हमें माइनस करना है 0.314 किलोग्राम फ्रॉम 2.107 किलोग्राम। तो देखिए यहाँ पर पॉइंट के पहले देखेंगे, यहाँ पर है 2 और यहाँ पर क्या है 0। क्या बड़ा है, 0 या 2? 2 बड़ा है तो 2 को रखेंगे ऊपर। और मैंने आपको पहले भी बताया फ्रॉम के बाद वाली Digits को ऊपर रखते हैं, फ्रॉम के नीचे वाली Digits को नीचे रखते हैं। अगर हिंदी में लिखा हो से, ये इसमें से घटाओ, से के बाद वाली Digits रखेंगे ऊपर और से के नीचे वाली Digits रखेंगे नीचे। अगर आप इन दोनों चीज़ों में कंफ्यूज हो जाओ तो कोई बात नहीं, Digits को देखो, डिजिट में जो बड़ा लग रहा है उसी को ऊपर रखना है। सो 2.107 किलोग्राम को रखेंगे ऊपर और 0.314 किलोग्राम को रखेंगे नीचे और माइनस का साइन लगाएंगे। किलोग्राम के नीचे किलोग्राम, 7 माइनस 4 3। ये 0 में से 1 माइनस नहीं हो सकता, ये इससे एक बोरो करेगा बन जाएगा 10 और ये इसको एक दे के लेंड करके उधार दे के बन जाएगा 0। 10 माइनस 1 करेंगे तो ये हो जाएगा 9।
अब ये ज़ीरो में से थ्री माइनस नहीं हो सकता, ये इससे एक बोरो करके बन जाएगा टेन, ये इसको लेंड करके बन जाएगा one. So ten minus three seven, point के नीचे point, one minus zero one. So it is one point seven nine three kilogram. So I hope मैंने आपका SUBTRACTION का कॉन्सेप्ट क्लियर कर दिया है। If you like this video please hit the like button, share this video, subscribe our channel and also press the bell icon. Thank you very much.